मुरली अमर्त की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा मुरली अमर्त की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा पूले जीवन में हो जाए है शिव बाबा मुरनी में समझाए पूले जीवन में हो जाए है शिव बाबा मुरनी में समझा ओम शान्ती आज की तारिक है तीन अप्रेल दो हजार वाइस की अवेक्त मुरली रिवाइस डेट तेरा तीन उन्नी सो नबे मदुवन संगम पर प्रमात्मा का आत्माओं से भी चित्तर मिलन आज अनेक वार मिलने वाले सिकलादे बच्चे फिर से आकर मिले हैं बाप भी उसी पहचान से बच्चों को देख रहे हैं और बच्चे भी उसी अनेक वार मिलने वाली समरिती से मिल रहे हैं यह आत्मा और परमात्मा बाप का बचित्तर मिलन है सारे कलप में कोई भी आत्मा इस समरिती से नहीं मिलती कि अनेक बार मिलने के बाद फिर से मिले हैं चाहे समय प्रती समय धर्म पिताएं आए हैं और अपने फालोर्स को उपर से नीचे लाए लेकिन धरमपिता भी इस समर्थी से नहीं मिलते हैं कि अनेक कलप मिले हुए फिर से मिल रहे हैं इस पच्छ समर्थी से सिवाए परमपिता के कोई आत्माओं से मिल नहीं सकते चाहे इस कलप में पहली वार ही मिलते हैं लेकिन मिलते ही पुरानी समर्थी पुरानी पहचान जो आत्माओं में संसकार के रूप में रिकार्ड भरा हुआ है बह इमर्ज हो जाता है और दिल से यही समर्थी का आवाज आता है यह वही मेरा बाप है बच्चे कहते तुम हो मेरे और बाप कहते तुम हो मेरे मेरा संकलब उत्पन हुआ उसी सेकंड उस शक्ति शाली समर्थी से संकलब से नया जीवन और नया जहान मिल गया और सदा के लिए मेरा बाबा इस समर्थी सबरूप में टिक गए जैसे की समर्थी सबरूप बने तो समर्थी के रिटर्न में समर्थी सबरूप बने समर्थ सबरूप बन गए ना कमजोर सबरूप तो नहीं होना और जो जतना समर्थी में रहते हैं उतना समर्थियों का अधिकार सबते ही प्रापत करते हैं जहां समर्थी है बहां समर्थी है ही है थोड़ी भी समर्थी है तो वेर्थ है चाहे बेर्थ संकलब हो चाहे बोल हो करम हो इसलिए बाब दादा सभी बच्चों को इसी दिर्ष्टी से देखते हैं कि हर एक बच्चा समर्थी सबरूप सो समर्थ है आज तक भी अपना सिमर्ण भक्तों द्वारा सुन रहे हैं अपने समर्थी में लाया मेरा बाबा तो भगत आतमा भी यहीं सिमर्ण करती मेरा इष्ट देवबा देवी जैसे आपने अती प्यार से दिल से बाप को याद किया उतना ही भगत आतमाएं आप इष्ट आतमाओं को दिल से अती प्यार से याद करती हैं आप ब्रामन आतमाओं में भी कोई दिल के सने संबंद से याद करते हैं और दूसरे दिमाग दवारा नालज के अधार पर संबंद को अनुभब करने का बार बार प्रेतन करते हैं जहां दिल का सने और संबंद अती प्यारा अर्थात अती समीप है वहां याद भोलना मुश्क लेकिन दिल का अटूट सने नहीं है, वहां याद कभी सहज, कभी मुश्किल होती है, जैसे शरीर के अंदर नस नस में बलड समाया हुआ है, ऐसा आत्मा में निश्पल अर्थात हर पल याद समाई हुई है, इसको कहते हैं दिल के सने संपन, निरंतर याद, जैसे भगत आत्म बाप के लिए कहती हैं, जहां देखते हैं, तू ही तू है, ऐसे बाप के सने ही समान आत्माओं को, जो भी देखे, वह अनुभब करे, कि इनों की दृष्टी में, बोल में, कर्म में, परमात्मा बाप ही अनुभब होता है, इसको कहते हैं सने ही सो समान बाप, तो समरिती सबरूम तो सभी हो, संबंद भी सभी का है, अधिकार भी सभी का है क्योंकि सभी का फुल अधिकार का संबंद बाप और बच्चे का है सभी कहते हैं मेरा बाबा, मेरा चाचा, मेरा काका कोई नहीं कहते, अधिकार का संबंद होने के कारण सरब प्राप्तियों के बर्से के अधिकारी हो चाहे पचाश बर्ष वाले हैं चाहे छे मास वाले हैं मेरा कहने से अधिकारी तो बन ही गए लेकिन अंतर क्या होता है बाप अधिकार तो सभी को एक जैसा देता है क्योंकि अखूट बर्सा देने वाला दाता है उनसे भी अथा खजाना बाब के पास है तो कम क्यूंदे तो दाता सभी को देता एक जैसा है लेकिन लेपता में फरक है कोई प्राथियों के वर्षे को वकजाने को समय परमान सब्म प्रती वा सेवा प्रती कारिये में लगा कर उसका लाव अनुवफ करते हैं इसलिए बाब क खजाना अपना खजाना बना देते हैं अर्थात अपने में समा देते हैं इसलिए हरे एक खजाने को यूज करने के अनुवब से खुशी और नशे में रहते हैं शुद नशा उल्टा नहीं और दूसरा खजाना मिला है इस खुशी में रहते हैं मेरा है लेकिन सिर्फ मेरा है और उसको कारिया में नहीं लगाते हैं, कोई भी अमुल्य बस्तू को सिर्फ अपने पास स्टोक में जमा कर लिया, लेकिन सिर्फ जमा करने और यूज करने की अनुभती में अंतर है, जितना कारिया में लगाते हैं, उतनी शक्ती और बढ़ती है, बह सदा नहीं करते, कभी बालों में अंतर पड़ जाता है कारिये में लगाने की बिदी यूज नहीं करते तो दाता अंतर नहीं करता लेकिन लेवता में अंतर हो जाता है आप सभी कोन हो कारिये में लगाने वाले या सिर्फ जमा देख खुश होने वाले पहला नंबर वाले हो या दूसरा नंबर हो व समय नमबर वन हो बाप दादा सदेब कहते हैं सदा बच्चों के मुख में गुलाव जामन हो जो कहा वह किया अर्थात सदा गुलाव जामन मुख में हैं दुनिया वाले कहते मुख में गुलाव लेकिन गुलाव से मुख मीठा नहीं होगा इसलिए गुलाव जामन मुख में ह तो सदा ही ऐसे मुस्कराते रहें अच्छा कई ने ने फिर से मिलने पहुँच गए हैं जो भी इस कलब में फिर से मिलन मना रहे हैं उन बच्चों के लिए विशेश बाप दादा सने का बरदान देते हैं कि सदा अपने मस्तक पर बाप का हाथ अनुभब करते चलो का हाथ हर बात में आपकी सेफटी का सादन है सबसे बड़े ते बड़ी सिकोर्टी यहीं है बाप दादा सबी टीचर्स की निमत बनने की हिमत देख खुश है हिमत रख निमत तो बन ही जाते होना टीचर निमित बरना अर्थात बेहद की स्टेज पर हीरो पार्ट बजाना जैसे हद की स्टेज पर हीरो पार्ट धारी आत्मा की तरफ सब का विशेश अटेंशन होता है ऐसे जिन आत्माओं के निमित बनते हो विशेश वह और जनरल सरव आत्माएं आप निमित बनी टीचर्स को उसी दिरिश्टी से देखते हैं सभी का विशेश अटेंशन होता है न तो टीचर्स को अपने में भी विशेश अटेंशन रखना पड़े क्योंकि सेवा में हीरो पाड़धारी बनना अर्थात हीरो बनना दुआएं भी टीचर्स को जादा मिलती हैं जितनी दुआएं मिलती हैं उतना अपने उपर ध्यान देना अवश्यक है यह भी ड्रामा अनुसार बिशेश भाग्या है तो सदा इस प्रापत हुए भाग्या को बढ़ाते चलो सो से हजार हजार से लाक लाक से करोड करोड से पदम पदम से भी पदम पदम सदा इस भाग्या को बढ़ाते चलना है इसको कहते हैं योग्य आदरश टीचर बाप दादा निमत बने हुए बच्चों का सिमरन जरूर करते हैं और सदा अमरित वेले वह वच्चे वह यह दुआई देते हैं सुना सेवा धारियों ने टीचर्ज माना नमबर वन सेवा धारी अच्छा चारों और के अनेक गलप न्यारा और प्यारा मिलन मनाने वाले सदा प्रापत हुए बरसे के खजानों को हर समय प्रमान कारिया में लगाने वाले सदा दिल से अती सनेही और बाब समान बन स्वम द्वारा बाब का अनुभव कराने वाले सदा समरिती सवरूप सो भक्तों द्वारा समर्थ सवरूप बनने वाले सदा अपने प्रापत भाग्या को बाटने वाले अर्थाद बढ़ाने वाले ऐसे मास्टर दाता समर्थ बच्चों को बाब दादा का याद प्यार और नमस्ते डबल विदिशी भाई बहनों से ग्रूप वाइज मुलाकात नमबर एक सभी अपने को बहुत भोध भग्यवान समझते हो क्योंकि कभी स्वपन में भी संकलब नहीं होगा कि ऐसी शेष्ट आत्माएं बनेंगे लेकिन अभी साकार में बन गए देखो कहां कहां से बाब दादा ने रतनों को चुनकर रतनों की माला बनाई है ब्रहमन परिवार की माला में पिरो गए कभी माला से बाहर तो नहीं निकलते हो कोई भी माला की विशेष्टा और सुन्दरता क्या होती है दाना दाने के साथ मिला हुआ होता है अगर बीच में धागा दिखाई दे दाना दाने के साथ नहीं लगा हुआ तो सुन्दर नहीं लगेगा तो आप ब्रह्मन परिवार की माला में हो अर्थात सरब ब्रह्मन आतमाओं के समीप हो जैसे बाप के समीप हो बैसे बाप के साथ साथ परिवार के भी समीप हो क्योंकि यह परिवार भी इस पहचान से परिच्चे से अभी मिलता है परिवार में मज़ा आता है ना ऐसे नहीं कि सिर्फ बाप की याद में मज़ा आता है योग परिवार से नहीं लगाना है लेकिन समीब एक दो के रहना है इतना बड़ा अढ़ाई लाग का परिवार कोई होगा अभी तो नो दस लाग से भी बड़ा परिवार है तो परिवार अच्छा लगता है या सिर्फ बाबा अच्छा लगता है जिसे सिर्फ बाबा अच्छा लगेगा बह परिवार में नहीं आ सकेगा बाब दादा परिवार को देख सदा हर्शित होते हैं और सदा एक दो की विशेष्टा को देख हर्शित रहते हैं हर ब्रामन आत्मा के प्रती यही संकल्प रहता है कि वा ब्रामन आत्मा वा देखो बाप का बच्चों से इतना प्यार है तब तो आते हैं नहीं तो उपर बैठ कर मिल लें सिर्फ उपर से तो बैठ कर नहीं मिलते आप बिदेश से आते हो तो बाप दादा भी बिदेश से आत लेकिन आते सेकिंड में हैं आप सभी भी सेकिंड में उड़ती कला का अनुभब करते हो सेकिंड में उड़ सकते हो इतने डबल लाइट हो संकलप किया और पहुंच गे परमधाम कहां और पहुंचे ऐसी प्रेक्टिस है कहां अटक तो नहीं जाते हो कभी कोई बादल तंग तो नहीं करते हैं केरफूल भी और क्लियर भी ऐसे है न डबल विदेशी बच्चों को आते ही सेंटर मिल जाते हैं बहुत जल्दी टीचर बन जाते हैं इसलिए सेवा की भी दौाई मिलती है दौाई मिलने की विशेश लिफ्ट मिलती है साथ साथ आते ही इतने बिजी हो जाते हो जो और बातों के लिए फुरसत ही नहीं मिलती इसलिए बिजी रहने से घबराना नहीं यह गुड साइन है कहीं कहते हैं ना लोकिक कारिये भी करें फिर अलोकिक सेवा भी करें और अपनी सेवा भी करें यह तो बहुत बिजी रहना पड़ता है लेकिन यह बिजी रहना अर्थात मायजित बन जाना यह ठीक लगता है यह लोकिक जाव करना मुश्किल है लोग के जाब यानी नोकरी जो करते हैं उसमें जो कमाई होती है वे कहां लगाते हो जैसे समय लगाते है वैसे धन भी लगाते हो तो तन मन धन तीनों ही लग जाते हैं सफल हो जाता है न इसलिए ठकना नहीं सेंटर खोलते हो तो कितनी आतमाओं का संदेश सुनते ही कल्यान होता है तो मन और धन का कनेक्शन है जहां धन होगा वहां मन होगा जहां मन होगा वहां धन होगा बाब दादा डबल वदेशियों को सरपरकार से सफल करने में बिजी देख खुश होते हैं सभी गोल्डन चांसलर हो सदा याद रखना कि सफलता मुरत है और सदा सफलता मेरे गले का हार है कोई भी कारिया करो तो पहले यह सोचो कि सफलता मेरे गले की माला है जैसा सफल मिलेगा अच्छा नंबर दो यह सवीट साइलेंस प्रिये लगती है ना क्योंकि आत्मा का ओरिजिनल सबरोप ही सवीट साइलेंस है तो जिस समय चाहो उस समय इस सवीट साइलेंस की स्थिति का अनुभब कर सकते हो क्योंकि आत्मा अभी इन बंदनों से मुक्त हो गई इसलिए जब चाहें तब अपने औरिजिनल सिति में सितित हो जाएं तो बंदन मुक्त हो गए या होना है इस बार मदुवर में दो शबद छोड़ कर जाना सम तिंग और सम टाइम यह पसंद है ना सबी छोड़ेंगे हिम्मत रखने से मदद मिल जाएगी क्योंकि यह तो ज में जानते हो 63 जनम अनक बंदों में रहे और अनेक जनम सब दनतर बनने का है इसका ही फल अनेक जनम जीवन मुक्तिप्रपत करेंगी तो फाउंडेंशन यहां डालना है जब इतना फाउंडेंशन पक्का होगा तब तो 21 जरम चलेगा जितना अपने में निश्चे करेंगे उतना ही नशा होगा बाप में भी निश्चे अपने में भी निश्चे और फिर ड्रामा में भी निश्चे तीनों निश्चे में पास होना है अच्छा एक एक रतन की अपनी विशेष्टा है बाप दादा सब की विशेष्टा को जानते हैं अभी आगे चल कर अपनी विशेष्टा को और कारियां में लगाओ तो विशेष्टा बढ़ती जाएगी दुनिया में खर्च करने से धन कम होता है लेकिन यहां जितना यूज करेंगे खर्च करेंगे उतना बढ़ेगा सभी अनुवब होना तो इस वर्ष का यही वर्दान याद रखना क विशेष्टा को कारियां में लगा कर और आगे बढ़ाएंगे जैसे यहां नजदीक बैठना अच्छा लगता है बैसे वहां भी सदा नजदीक रहना बाप दादा सदा हर एक को इसी शिरिष्ट नजर से देखते हैं कि एक एक बच्चा योगी भी है और योग्या भी है अ रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को शर्दा भरी प्रेम भरी नमस्ते शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा इस मीठी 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 मुरली के लिए बर्दान दूसरो के परिवर्तन की चिंता छोड़ स्वम का परिवर्तन करने वाले शुब चिंतक भाब दूसरों के परिवर्तन की चिंता छोड़ स्वम का परिवर्तन करने वाले शुब चिंतक भाब सब परिवर्तन करना ही शुब चिंतक बनना है यदि सब को भोल दूसरे के परिवर्तन की चिंता करते हो तो यह शुब चिंतन नहीं है पहले सब और सब के साथ सर्व यदि सब का परिवर्तन नहीं करते और दूसरों के शुब चिंतक बनते हो तो सफलता नहीं मिल सकती इसलिए स्वेम को काईदे परमान चलाते हुए सब का परिवत्तन करो इसी में ही फाइदा है बाहर से कोई फाइदा भल दिखाई ना दे लेकिन अंदर से हलका पन और खुशी की अनुगती होती रहे सलोगन सेवाओं का सदा उमंग है तो छोटी छोटी बिमारियां मरज हो जाती है ओम शान्ती